आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, ये MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS TV. मैं हूं आपके साथ शुभांगी। तो आइए देखते हैं आज की कुछ खास खबरें। खालिस्तान समर्थकों ने ऐसा किया कि खौल जाएगा खून, देखती ही रही ट्रूडो की पुलिस। टोरंटो के भारतीय वाणिज्य दूतावास के बाहर खालिस्तान समर्थकों ने विरोध प्रदर्शन किया। इस दौरान खालिस्तान का समर्थन करने वाले ने पीएम मोदी के पुतले पर थूका और जूते बरसाए। इतना ही नहीं, उन्होंने भारतीय तिरंगा झंडा भी फूका है। प्रदर्शनकारियों ने उत्तेजक नारेबाजी भी की है। इससे दोनों देशों के बीच का तनाव और बढ़ सकता है। भारतीय वाणिज्य दूतावास के बाहर प्रदर्शन कनाडा में खालिस्तानी आतंकवादी हरदीप सिंह निज्जर की हत्या के बाद पीएम जस्टिन ट्रूडो ने ऐसा बयान दिया, जिसमें तनाव बढ़ गया है। इसी बीच कनाडाई खालिस्तानी प्रदर्शनकारियों ने टोरंटो में भारतीय वाणिज्य दूतावास के बाहर प्रदर्शन किया। यह विरोध तब और बढ़ गया जब प्रदर्शनकारियों ने भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पुतले पर थूक दिया और यहां तक कि भारतीय ध्वज भी जला डाला। उस दौरान कनाडाई पुलिस वहां मौजूद रही। खालिस्तान समर्थक संगठन सिख फॉर जस्टिस के सदस्यों ने यह प्रदर्शन किया और खालिस्तानी झंडे लहराए गए। इस घटना ने दोनों देशों के बीच तनाव बढ़ा दिया है। इस तरह की कार्रवाई से द्विपक्षीय संबंधों में तनाव और बढ़ गया है। VIRAL वीडियो ने डाला आग में घी। खालिस्तान समर्थकों का यह वीडियो तेजी से VIRAL हो रहा है। वीडियो में प्रदर्शनकारियों ने खुले तौर पर पीएम मोदी के पुतले पर थूककर अपना गुस्सा प्रदर्शित किया है। यह भारतीय संस्कृति में बेहद अपमानजनक काम है। इसके बाद प्रदर्शनकारी यही नहीं रुके और तिरंगे झंडे को भी जला डाला, जिससे स्थिति और बिगड़ गई। कनाडाई खालिस्तानी कनाडा से सभी भारतीय राजनयिकों ने निकासन की मांग करते हुए श्रीलंका के विदेश मंत्री ने कनाडा को लेकर क्या कहा। भारत कनाडा विवाद पर श्रीलंका के विदेश मंत्री अली साबरी ने कहा कि कुछ आतंकवादियों को कनाडा में सुरक्षित ठिकाना मिल गया है। कनाडाई पीएम के पास कोई सबूत नहीं है, इसके बावजूद अपमानजनक आरोप लगाने का यह तरीका गलत है। उन्होंने श्रीलंका के लिए भी ऐसा किया है कि वे कह चुके हैं कि श्रीलंका में नरसंहार हुआ है। यह भयानक और सरासर झूठ है। हर कोई जानता है कि रिटेक हर कोई जानता है कि हमारे देश में कोई नरसंहार नहीं हुआ है। मुझे आश्चर्य नहीं है कि कभी-कभी पीए ट्रूडो अपमानजनक और अप्रमाणित आरोपों के साथ-साथ सामने आते हैं। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। अपना मुनाफा बंद होने पर रो रहे गांधी खानदान के लोग, स्मृति ईरानी।
केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी ने अमेठी के संजय गांधी अस्पताल का लाइसेंस रद्द करने पर किए जा रहे सत्याग्रह पर बयान दिया है। उन्होंने कहा कि अस्पताल में लापरवाही के कारण एक महिला की मौत हो गई। मैं अचंभित हूं कि गांधी खानदान की ओर से चलाए जा रहे अस्पताल में एक महिला की मौत होती है। ऐसे में उसके परिजनों को सहारा देने और आरोपियों पर कार्रवाई की जगह वो अपना मुनाफा बंद होने पर रो रहे हैं। उनकी नजरों में एक महिला की जान की कोई कीमत नहीं है। केंद्रीय मंत्री ने मंगलवार को लखनऊ में मीडिया कर्मियों से बातचीत में बयान दिया। इसके पहले उन्होंने मंगलवार को लखनऊ में आयोजित रोजगार मेले में नियुक्ति पत्र वितरण किया। इस मौके पर अपने संबोधन में उन्होंने कहा कि आज जिनको नियुक्ति पत्र मिले हैं वो लोग आम लोगों की उम्मीदों पर खरे उतरे। तकनीकी के इस दौर में आम आदमी को इस डेस्क से दूसरी डेस्क भटकना न पड़े। हाल ही में हुए जी ट्वेंटी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यह कर दिखाया है कि किस तरह हर स्तर के अधिकारी कर्मचारी के साथ लेकर चला जाए। आज यहाँ डाक विभाग ने भी कई विभागों के समन्वय से यह कार्यक्रम किया है। उन्होंने कहा कि अधिकारी आम आदमी से सरलता से बर्ताव करे, नागरिक को मालिक और खुद को सेवक समझे। इसमें बहुत सारे ऐसे लोग आए हैं जो प्राइवेट नौकरी छोड़कर देश सेवा के लिए आए हैं। ऐसे में भारत उज्जवल भविष्य पर निर्भर करता है। नए भारत में महिलाएं उत्साह से भरी हुई है। केंद्रीय मंत्री ने कहा कि भविष्य के निर्माता अपनी सार्थकता, सहजता, सरलता से आगे बढ़े हैं। उन्होंने कहा कि गणेश वंदना के समय पीएम मोदी ने नए संसद भवन में तैंतीस फीसदी महिला आरक्षण बिल पास कराकर एक नए भारत की शुरुआत की है। आज महिला उत्साह और उमंग से भरी हुई है। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। मुंबई में जेपी नड्डा, देवेंद्र फडणवीस और आशीष शेलार ने किए लालबाग राजा के दर्शन। मुंबई में गणेश चतुर्थी के मौके पर जगह-जगह पंडाल लगाया है, जहां पर गणपति बाप्पा का आशीर्वाद लेने के लिए भक्तों की भारी भीड़ उमड़ रही है। इस बीच बीजेपी प्रमुख जेपी नड्डा, महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस और मुंबई बीजेपी अध्यक्ष आशीष शेलार भी मुंबई पहुंच गए हैं, जहां उन्होंने गणेश चतुर्थी उत्सव के दौरान लालबाग राजा में पूजा अर्चना की। अब आप हमारे चैनल को आपकी मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए play store M N S news T S download करें। इंस्टा, लिंक, ट्विटर, हाईकुक, फेसबुक और कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। आप हमारे चैनल को लाइव भी देख सकते हैं। W W dot M N S news T dot com पर फिलहाल वक्त हो चला है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बने रहिए MNS NEWSTV पर। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS न्यूज।